गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में विजयनगर साम्राज्य की राजस्व व्यवस्था के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, कई बार एग्जाम में विजयनगर साम्राज्य की राजस्व व्यवस्था के बारे में जानकारी पूछ लेते हैं, इसके बारे में बड़ा क्वेश्चन भी पूछ लेते हैं, तो आपको ये वीडियो अच्छे से ध्यान से देखना चाहिए। और यदि आप लोगों ने हमारे channel YouTube India old age को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें तथा वीडियोज़ को लाइक और शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड्स तक भी इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं विजयनगर साम्राज्य की राजस्व या वित्तीय व्यवस्था। विजयनगर साम्राज्य की कृषि प्रधान अर्थव्यवस्था होने के कारण लगान आय का प्रमुख साधन था। इसके अतिरिक्त अन्य प्रमुख स्रोत थे जैसे संपत्ति कर, व्यापारिक कर, व्यावसायिक कर, उद्योग कर, सामाजिक और सामुदायिक कर, अर्थदंड आदि। भू राजस्व क्या था देखिएगा। विजयनगर काल में भू राजस्व एवं भूधारण व्यवस्था बहुत व्यापक थी और भूमि को अनेक श्रेणियों में विभाजित किया गया था। भूमि मुख्यतः सिंचाई युक्त या सूखी जमीन के रूप में वर्गीकृत की जाती थी। लगान का निर्धारण भूमि की उत्पादकता और उसकी स्थिति के अनुसार किया जाता था, परंतु भूमि से होने वाली पैदावार और उसकी किस्म भूराजस्व निर्धारण का सबसे बड़ा आधार थी। विजयनगर काल में पूरे साम्राज्य में भूराजस्व के दरें समान नहीं थी, जैसे ब्राह्मणों के स्वामित्व वाली भूमि उपज का बीसवां भाग और मंदिरों की भूमि से उपज का तीसवां भाग लगान के रूप में लिया जाता था। अन्य विविध कर। विजयनगर साम्राज्य द्वारा वसूल किए जाने वाले विविध करों के नाम थे कदमाई, मगमाई, कनिकई, कतनम, वरम, भोगम, वारी, पत्तम, इराई और कतिया कत्तायम। राज्य उपज के छठे भाग को भूमि कर के रूप में वसूल करता था। लगान के अतिरिक्त मकान, पशुओं, भेड़ियों, धोबी, मनोरंजन करने वाले व नाइयों पर भी कर लगता था। सोलहवीं शताब्दी के अंतिम चरण में नाइयों को व्यावसायिक कर से मुक्त कर दिया गया। सामाजिक और सामुदायिक करों में विवाह कर से मुक्त करके इस प्रकार के विवाह को न केवल सामाजिक मान्यता प्रदान करने का प्रयास किया, वरन विधवाओं की दयनीय स्थिति सुधारने की चेष्टा की। इस काल में भिखारियों, मंदिरों व वेश्याओं पर भी कर लगाए जाते थे। शिष्ट नामक कर राज्य की आय का प्रमुख स्रोत था। केंद्रीय राजस्व विभाग को अठानवे अर्थात जिसे अथवन भी कहा गया है, कहा जाता था। समकालीन अभिलेखों में कृष्णदेव राय द्वारा भूमि कर के सही निर्धारण के लिए साम्राज्य की भूमि के सर्वेक्षण का उल्लेख है। भूमि मापक मामा, भूमि मापक पट्टिकाओं या जरीबों के विभिन्न नाम थे, जैसे नदलकुल, राजवयंदकोल और गंडराय गंडकोल। ठीक है? भूधारण पद्धति, सिंचाई एवं कृषि मध्यकालीन भारत के अन्य प्रदेशों की भांति विजयनगर साम्राज्य में अधिकांश जनसंख्या कृषि पर आश्रित थी। भूमि व्यवस्था में व्यापक परिवर्तन हुए। चोल युग का नाडु घटकर ग्राम के रूप में अब एक छोटी इकाई मात्र रह गया। विजयनगर कालीन भूधारण पद्धति बड़ी व्यापक थी। भंडारवाद ग्राम ऐसे ग्राम जिनकी भूमि राज्य के प्रत्यक्ष नियंत्रण में थी। इन ग्रामों के किसान राज्य को कर देते थे। धार्मिक सेवाओं के बदले में राज्य की ओर से ब्राह्मणों, मठों और मंदिरों को दान में दी गई भूमि ब्रह्मदेय, देवदेय और मठापुर भूमि कहलाती थी। यह भूमि कर मुक्त थी। सैनिक एवं असैनिक अधिकारियों को विशेष सेवाओं के बदले जो भूखंड दिए जाते थे, ऐसी भूमि को अमरम् कहा जाता था। ठीक है, इसके प्राप्तकर्ता अमर नायक कहलाते थे। इस भूधारण व्यवस्था को नायंकार व्यवस्था कहते थे। प्रारंभ में नायंकार व्यवस्था केवल सेवा की शर्तों पर आधारित थी, परंतु बाद में यह आनुवंशिक हो गई। उम्बली ग्राम में कुछ विशेष सेवाओं के बदले जिन्हें लगान मुक्त भूमि दी जाती थी, ऐसी भूमि को उम्बली कहते थे। रत खोट गई युद्ध में शौर्य प्रदर्शित करने वालों या अनुचित रूप से युद्ध में मृत लोगों के परिवार को दी गई भूमि रत या खत कोड गई कहलाती थी। कटगी कटकी कटगी बताइए क्या होता था? इस युग में ब्राह्मण मंदिर और भू, बड़े भू भूस्वामी जो स्वयं खेती नहीं करते थे, ऐसे पट्टे रख दी गई भूमि को कटगी कहा जाता था। तो कटगी कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि कटगी किसे कहा गया है। तो जो विजयनगर साम्राज्य का जो समय था उसमें क्या होता था कि ब्राह्मण है, मन, ब्राह्मण और जैसे कि मंदिर और बड़े भूस्वामी जो स्वयं खेती नहीं करते थे, और ये क्या है कि जो खेती होती है उसको पट्टे पर रख देते थे और इसी भूमि को कटगी कहा जाता था। कटगी वस्तुतः नगद या जिस रूप में उपज का अंश था जिसे किसान भूस्वामी को प्रदान करता था। वारम व्यवस्था भूस्वामी एवं पट्टीदार के मध्य उपज की हिस्सेदारी को वारम व्यवस्था कहते थे। कुदी खेती में लगे कृषक मजदूर कुदी कहलाते थे। भूमि के क्रय विक्रय के साथ उक्त कृषक मजदूर कुदी कहलाते थे। भूमि के क्रय विक्रय के साथ उक्त कृषक मजदूर भी हस्तांतरित हो जाते थे। विजयनगर प्रशासन में सिंचाई का कोई विभाग नहीं था। राज्य में सिंचाई की व्यवस्था व्यक्तिगत प्रयासों द्वारा की जाती थी। सिंचाई के साधनों के विस्तार में मंदिरों, मठों, व्यक्तियों और संस्थाओं के समान रूप से योगदान दिया। सिंचाई के साधनों के विकास या सुधार करने वालों को राज्य कर मुक्त भूमि प्रदान करता था। यदि किसी व्यक्ति की बिना किसी वारिस के मृत्यु हो जाती थी तो ऐसी, ऐसे की संपत्ति का उपयोग सिंचाई के साधनों आदि की मरम्मत के लिए किया जाता था। खेतों की नियमित पैमाइश की जाती थी, उसके सीमांकन के लिए पत्थर गाड़े जाते थे। सामान्यतः भूमि के दो वर्गीकरण थे, सिंचाई युक्त भूमि और शुष्क भूमि। विजयनगर काल में उपवनों का खूब विकास हुआ। नील, कपास, काली मिर्च तथा नारियल आदि का व्यापक रूप से उत्पादन होता था। मुद्रा व्यवस्था। विजयनगर साम्राज्य की मुद्रा प्रणाली भारत के सर्वाधिक प्रशंसनीय मुद्रा प्रणालियों में से एक थी। विजयनगर का सर्वाधिक प्रसिद्ध सिक्का स्वर्ण का वराह था, जिसे विदेशी यात्रियों ने हूण, प्रदेश या पैगोडा के रूप में उल्लेख किया ही। सोने के छोटे सिक्कों को प्रताप तथा फणम कहा जाता था। चांदी के छोटे सिक्के तार कहलाते थे। विजयनगर का वराह एक बहुत सम्मानित सिक्का था, जिसे संपूर्ण भारत तथा विश्व के प्रमुख व्यापारिक नगरों में स्वीकार किया जाता था। विजयनगर साम्राज्य के सिक्कों से वहां के नरेशों के धार्मिक विश्वासों का भी पता चलता है। तो इस वीडियो में हमने विजयनगर साम्राज्य की जो राजस्व व्यवस्था उसके बारे में जानकारी प्राप्त की और ये वीडियो एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, अतः आपको वीडियो को बार-बार देखना चाहिए। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।